हेलो फ्रेंड्स मैं निटिंग गुडिया अपने यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत करती हूँ आज मैं आपके लिए ये सुन्दा सा डिजाइन लाई हूँ ये डिजाइन आप लेडी स्वेटर बेवी फ्रॉक आधी में डाल सकते हैं ये बुन्ने में बहुत ही आसान है तो आएए देखते हैं ये डिजाइन कैसे बनाया जाता है 10 रोज रिपीट पैटर्न है 17 के मल्टी पल्स में हमें फंदे डालने हैं प्लस दो फंदे एजस के आएए शुरू करते हैं ये डिजाइन पैला फंदा स्लिप किया अब हमें दो फंदो का एक फंदा बनाना है और उसे उल्टा बुन लेना है प्लस ट्रो दो फंदो का एक फंदा बनाकर उसे उल्टा बुनना है पस्ट रो हम ऐसे ही complete करेंगे last में ये एक फंदा उल्टा आएगा और एक फंदा edge का सीधा second row एक फंदा slip किया एक फंदा उल्टा बुना अब दागा ऐसे सिलाई पल पेटेंगे और एक फंदा उल्टा बुलनेंगे फिर से दागा सिलाई पल पेटा फंदा उल्टा बुना, दागा सलाई पलपेटा फंदा उल्टा बुना, दागा सलाई पलपेटा फंदा उल्टा बुना, ऐसे ही हमने ये पूरी रो कम्प्रीट करनी है, लास्ट का फंदा एज का उल्टा बुनेंगे, थर्ड रो, पूरी सलाई सीधी बुनेंगे, थर्ड रो पूरी सीधी बुननी है फोर्थ रो हमें पूरी उल्टी बनानी है फोर्थ रो पूरी उल्टी बुननी है फिफ्त रो राइट साइड पहला फंदा स्लिप किया अब दो फंदो को एक साथ बुनना है दो फंदो को एक साथ सीधा बुलनेंगे, ऐसा हमने तीन बार बुलना है, दो फंदो को एक साथ बुलना सीधा, दो और ये तीन अब दागा सलाई पल पेटा और एक फंदा सीधा बुलना, ऐसा हमने पांच बार करना है, दो तीन चार और ये पांच पांच बार हमने दागा लपेट कर सीधा बुल लिया, अब हमने फिर से दागा लपेटना है, फिर ऐसे इस तरीके से दो फंदे स्लिप करने हैं, राइट साइड में, अब लेफ नीडल से ऐसे करके दो फंदे इसमें लेकर सीधा बुल लेना है, दो का एक कर लेना है, फिर से देखिए ऐसा हमने तीन बार करना है ऐसे दो फंदे स्लिप किये फिर लेफ निडल में ये दोनो फंदे रखे और ऐसे करके पीछे की साइड से सीधा बुल लिया ये देखिए दो फंदे ऐसे स्लिप किये Left needle में ऐसे इस तरीके से इसको फंदों को डाला और पीछे की side से सीधा बुन लेंगे ऐसे हमने तीन बार करना है Last time का पंदा सीधा Sixth row हम पूरी उल्टी बुनेंगे Seventh row हम पूरी सीधी बुन लेंगे Eighth row पूरी उल्टी बुनेंगे Eighth row wrong side पूरी उल्टी बुनेंगे Ninth row हम row five की तरह ही बुनेंगे Ninth row हम row five की तरह बुनेंगे एक पंदा स्लिप क्या दो पंदों का एक पंदा बुना तीन बार बुनना है दो पंदों का एक पंदा तीन बार करना है दो और ये तीन फिर धागा सलाई पर लपेटा इसको पांच बार करना है पांच बार सीधा बुनना है एक दो तीन चार और ये पांच फिर धागा सलाई पर लपेटना है फिर दो फंदों को ऐसे स्लिप करना है और उसको लेफ्ट निडल में ऐसे लेकर उसको पीछे की साइट से दोनों फंदों का एक फंदा करना है ऐसा हमने तीन बार करना है पीछे की साइट से बुनेंगे लास्ट का एज का फंदा सीधा टैन्थ रो रॉंग साइट पूरी उल्टी बुलनेंगे ये देखिए इस तरीके से ये डिजाइन त्यार हो जाएगा इस तरीके से ये डिजाइन दिखेगा तो ये डिजाइन इस तरह से दिखेगा अगर आपको ये डिजाइन पसंद आया है तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें और कमेंट करना ना भूलें चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए थैंक्स पर वाचिंग